Hi everyone, welcome to Civils Maestro. I hope you all are doing well. आज ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ नवंबर से ट्वेंटी फोर्थ ऑफ नवंबर तक का करंट अफेयर एनालिसिस करेंगे। पहली न्यूज़ आइटम जो है वो वोस्ट्रो अकाउंट के बारे में। देखिए, सबसे पहले समझते हैं वोस्ट्रो अकाउंट के बारे में। सपोज कीजिए इंडिया और रशिया के बीच में ट्रेड चलता है। इंडिया रशिया से कुछ लेता है, रशिया इंडिया से कुछ लेता है, तो एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट चलता रहता है। अब क्या होता है कि देखिए, रशिया को इंडिया को अगर पेमेंट करनी है तो उसको यूएस डॉलर में करनी पड़ती है। इंडिया को यू रशिया को कुछ पेमेंट करनी है तो उसको भी यूएस डॉलर्स में करनी पड़ती है। अब अगर रशिया और इंडिया चाहें कि इस यूएस डॉलर से निकलने के लिए, इस साइकिल से निकलने के लिए वो कुछ ऐसा करें कि वो अपनी पर्सनल डोमेस्टिक जो करेंसीज हैं उन्हीं में पेमेंट कर सकें। इसके लिए क्या कर सकते हैं कि एक वोस्ट्रो अकाउंट खोला जा सकता है। ये एक ऐसा अकाउंट होगा, सपोज कीजिए इंडिया ने रशिया से कुछ खरीदा, इंडिया वो डोमेस्टिक इंडियन रुपीज़ में खरीदेगा, आईएनआर इंडियन रुपी जो है उसमें खरीदेगा। सपोज कीजिए हंड्रेड रुपीज़ की इन्होंने कोई चीज़ खरीदी और हंड्रेड रुपीज़ इस अकाउंट में जमा करवा दिए हमने। ये रशिया का, रशिया का अकाउंट है, इसको रशिया हैंडल करता है, ऑल्दो ये इंडियन डोमेस्टिक बैंक में खुला होता है, लेकिन ये रशिया द्वारा खोला गया अकाउंट होता है। हम अपने हंड्रेड रुपीज़ इसमें सबमिट कर देंगे। नेक्स्ट टाइम सपोज कीजिए अब रशिया को इंडिया से कुछ खरीदना है, तो रशिया अब दोबारा से यूएस डॉलर नहीं देगा, रशिया इसी हंड्रेड रुपीज़ को जो इंडिया के किसी बैंक में रशिया की तरफ से सेव्ड पड़े हैं, सो उस पैसे को यूटिलाइज करेगा और इंडिया की पेमेंट कर देगा। सो यूएस डॉलर को बाइफरकेट करने के लिए इंडिया और रशिया ने आपस में वोस्ट्रो अकाउंट खोलने की बात की है। ये पूरा जो कॉन्सेप्ट है कि यूएस डॉलर को रिप्लेस करने के लिए डोमेस्टिक करेंसी से जब कोई एक कंट्री दूसरी कंट्री के बैंक में, एक कंट्री का बैंक सपोज कीजिए रशिया का बैंक इंडिया के किसी बैंक में अपना अकाउंट खोलता है, जहाँ पे इंडिया इंपोर्ट के टाइम पे पैसे सबमिट करेगा, उसको बोला जाता है वोस्ट्रो अकाउंट। अभी हमारा जो आरबीआई है उसने अप्रूवल दिया है नाइन स्पेशल वोस्ट्रो अकाउंट खोलने के लिए। रशिया के बिहाफ पे रशिया के लिए नाइन वोस्ट्रो अकाउंट खोले जाएंगे और सिर्फ ऑथोराइज्ड डीलर बैंक जो है इंडिया में सिर्फ वही वोस्ट्रो अकाउंट खोल सकते हैं जिनको आरबीआई ने ऑथोराइज किया है, उसके अलावा कोई नहीं खोल सकता है। आरबीआई ने किसे ऑथोराइज किया है? इंडसलैंड बैंक को किया है और यूको बैंक को अलाउ किया है। वोस्ट्रो अकाउंट क्या है? Vostro account is an account जो डोमेस्टिक बैंक में होता है, डोमेस्टिक यानी कि इंडिया के अपने इंडसलैंड बैंक फॉर एग्जांपल में होगा, किसी फॉरेन बैंक के बिहाफ पे, ठीक है। यहाँ पे केस है रशिया का, तो रशिया के बैंक के बिहाफ पे इंडिया का जो बैंक है इंडसलैंड बैंक, वो एक रशिया का हमारी डोमेस्टिक करेंसी में, हमारे रुपीज़ में एक अकाउंट खोल के रखेगा जिससे हम एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट करा करेंगे। सो ये है वोस्ट्रो अकाउंट।
और ये India, Indian bank hold an account for Russia in rupees, so rupees में ये होल्ड करते हैं। This is about vostro account और ऐसे कुछ अकाउंट्स इंडिया ने रशिया के लिए खोले हैं। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है आइवरी ट्रेड के बारे में। आइवरी ट्रेड समझने से पहले देखते हैं कि आइवरी होती क्या है। एलिफेंट की जो टस्क होती है, उसके जो बाहर वाले बड़े-बड़े जो दांत होते हैं उसको आइवरी बोला जाता है। इसकी बहुत इंटरनेशनल डिमांड, मार्केट में बहुत डिमांड है, कमर्शियल्स की बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंस है, तो इसका इलीगल ट्रेड जो है बहुत ज़्यादा होता है। फॉर द फर्स्ट टाइम, बहुत टाइम से ये जो कंट्रीज़ हैं जहाँ पे ज़्यादा अफ्रीकन एलिफेंट्स मिलते हैं, अफ्रीकन एलिफेंट बेसिकली, जैसे नामीबिया है, बोत्सवाना है, साउथ अफ्रीका है, जिम्बाब्वे है, इन कंट्रीज़ ने रिपीटेडली डिमांड की है कि जो आइवरी ट्रेड के ऊपर बैन लगा हुआ है उस बैन को हटाया जाए और इस ट्रेड को अलाउ किया जाए। अब सिचुएशन क्या है, देखिए, इन दांतों को निकालने के लिए, एक्सट्रैक्ट करने के लिए कई बार जो पूचर्स होते हैं, यानी कि जो शिकारी होते हैं, वो कई बार एलिफेंट को हर्ट कर देते हैं, जिसकी वजह से अब क्या होता है कि एलिफेंट का नंबर जो है डिक्रीज़ होता जा रहा है। अफ्रीकन एलिफेंट जो है उसका नंबर डिक्रीज़ हो रहा है, जिसकी वजह से इसको बैन कर दिया गया था। दूसरा, एक तो एलिफेंट का नंबर डिक्रीज़ हो रहा है और दूसरा इनकी कुछ ना कुछ सिग्निफिकेंस होती है एलिफेंट के लिए। अगर उसको कोई स्टेम उखाड़नी है, कोई खाने के लिए कुछ कलेक्ट करना है, उस टाइम पे एलिफेंट को चाहिए होते हैं। सो एलिफेंट का नुकसान अलग से हो रहा है। सो इस सब को ख़त्म करने के लिए साइट्स ने ये जो एक कन्वेंशन हुई थी साइन एंडेंजर्ड स्पीसीज़ में ट्रेड को रेस्ट्रिक्ट करने के लिए, convention on trade in endangered species को रेगुलेट करने के लिए जो कन्वेंशन 1976 में हुई थी, सो उसके अकॉर्डिंग ये ट्रेड को बैन कर दिया गया है। अब तक इंडिया, अगर कोई मान लो जिम्बाब्वे वगैरह ये कंट्रीज़ अगर कहती थी कि आइवरी ट्रेड को अलाउ किया जाए, तो इंडिया हमेशा इसके अगेंस्ट वोट करता था। लेकिन पहली बार इंडिया ने वोट फेवर में किया है कि इसके ऊपर बैन हटाना चाहिए और अफ्रीकन एलिफेंट की जो आइवरी है उसको, उसकी, उसका एक्सपोर्ट और इम्पोर्ट जो है अलाउ किया जाना चाहिए। अब साइट्स की कॉन्फ्रेंस की ये मीटिंग थी, सीओपी चल रही थी, उसमें ये डिसाइड, उसमें ये रिजोल्यूशन आया, वोटिंग कंट्रीज़ ने फेवर और अगेंस्ट दोनों में की और फाइनली ये डिसाइड किया गया कि इसको अलाउ नहीं किया जाएगा। सो आइवरी ट्रेड अभी तक, अभी भी बैंड है। अब आइवरी, आइवरी जो ट्रेड है इसके स्टेटस देख लेते हैं। आइवरी ट्रेड को ग्लोबली 1989 में बैन कर दिया गया था और एलिफेंट जो है अफ्रीकन एलिफेंट उनको साइट्स के अपेंडिक्स 1 में डाल दिया गया था। देखिए इसमें अपेंडिक्स 1, इसके तीन अपेंडिक्स होते हैं, अपेंडिक्स 1 और 2 इंपॉर्टेंट है। अपेंडिक्स 1 में उन चीज़ों को रखा जाता है जिनका किसी भी तरीके का कोई भी ट्रेड अलाउड ही नहीं है, जिसको खरीदा बेचा नहीं जा सकता इंटरनेशनल मार्केट में। अपेंडिक्स 2 में वो चीज़ें आती हैं जिनका ट्रेड स्ट्रिक्टली रेगुलेट किया जाता है, strictly regulated kind of trade होता है, सो उसको अपेंडिक्स 2 में रखी जाती हैं। अब इसको अफ्रीकन एलिफेंट्स जिनकी टस्क की बात कर चल रही है, जिनके आइवरी की बात चल रही है, उसको इसके अपेंडिक्स वन में रखा गया था। सो, इस यही डिमांड चल रही है कि इसको हटाया जाए। अब 99 और 2008 में दो बार इन सब इन ये जो चारों कंट्रीज़ हैं साइट्स ने इनको बोला था कि आपके पास जो भी आपने इलीगल कैप्चर किया है, आपकी गवर्नमेंट्स ने, उन कंट्री की गवर्नमेंट्स ने जितना भी आइवरी का ट्रेड, इलीगल ट्रेड को कैप्चर किया है, अपना स्टॉक पाइल बनाया है, उसको बेच दें वो, ठीक है। उसका अलाउ किया था कि थोड़े टाइम के लिए जो आपने सीज़ किया है इलीगल लोगों से, उसको आप बेच सकते हो इंटरनेशनल मार्केट में। सो, लेकिन अब वो थोड़े टाइम के लिए किया गया था और उसको बाद में फिर से रिजेक्ट कर दिया गया था, फिर से उसको वहीं पे ले आए थे उसके बाद, ताकि स्टॉक पाइल ख़त्म हो जाए, और उसके बाद उसको फिर उसी स्टेटस पे ले आए थे कि इसका ट्रेड नहीं अलाउड। अब इंडिया में ये जो ट्रेड है ये वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के चैप्टर फाइव ए के अंडर ये प्रोहिबिटेड है। इंडिया में ये एशियन एलिफेंट्स के केस में हो सकता है, यहाँ हमारे यहाँ पे एशियन एलिफेंट्स मिलते हैं तो उनका 1986 से हमने इसको बैन किया हुआ है। 92 में एक अमेंडमेंट आई थी कि आइवरी इंपोर्टेड इनटू इंडिया जो है, जो बाहर से हम इंपोर्ट करते हैं, वो भी इलीगल होगी, वो भी इलीगल ट्रेड माना जाएगा। एशियन एलिफेंट क्योंकि शेड्यूल वन में है, कंपैरेटिवली एंडेंजर्ड है, ये शेड्यूल वन में फॉल करते हैं वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972 के अंडर। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है संगाई डियर के बारे में। संगाई एक डियर की स्पीसीज है, ये मणिपुर में पाया जाता है, मणिपुर का नेशनल एनिमल है। उसके अलावा ये लोकटक लेक के ऊपर पाया जाता है। लोकटक लेक जो है उसके ऊपर एक केबुल लमजाओ नाम की एक नेशनल पार्क है जो फ्लोटिंग नेशनल पार्क है। सो उसके ऊपर संगाई डियर पाया जाता है। और ये ऐसे मान लीजिए ये लेक है, उसके ऊपर ये ऐसे नेशनल पार्क बनी हुई है और इसको फुमड़ीज बोलते हैं। और संगाई डियर यहाँ पे एक दूसरे, एक से दूसरी जगह क्लाइंब करता है, वहाँ यहाँ पे रहता है। इसी फेस्टिवल और इसी लेक, इसी नेशनल पार्क के साथ एसोसिएटेड एक फेस्टिवल है संगाई फेस्टिवल। ये मणिपुर का सबसे फेमस फेस्टिवल है, दस दिन तक इसको मनाया जाता है। और ये बिगेस्ट टूरिज्म इवेंट होता है, बिगेस्ट, बिगेस्ट टूरिज्म फेस्टिवल होता है मणिपुर का। इलेवेंथ एडिशन इस बार इसकी होस्ट की जा रही है और उसका टाइटल है, उसकी थीम जो है वो फेस्टिवल फॉर वननेस है। और पेंडेमिक की वजह से दो साल तक इसको नहीं ऑर्गेनाइज किया गया था और उसके बाद अब इसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं। थर्टीन वेन्यूज़ पे इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है, अक्रॉस सिक्स डिस्ट्रिक्ट में इसको सेलिब्रेट किया जा रहा है ताकि अलग अलग ट्राइब और कम्युनिटीज़ अपना शोकेस करें टैलेंट्स को और अपने कल्चर को। ये संगाई डियर है, देख लीजिए, ये मणिपुर का स्टेट एनिमल है, एंडेमिक है, वहीं पे मिलता है, एंडेंजर्ड है और ब्रो एंटलर डियर की ये एक स्पीसीज है। सो, ये इसमें एक और स्पेशल बात है कि इंडिजिनस सगोल कंगजई नाम की एक स्पोर्ट जो है, गेम जो है, ये खेली जाती है केबुल लमजाओ और लोकटक लेक के पास। सो, ये काइंड ऑफ मॉडर्न पोलो जैसी गेम है तो दिस इज़ इट अबाउट ये वाली न्यूज़ के बारे में। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है नेशनल सुसाइड प्रिवेंशन स्ट्रैटेजी के बारे में। हमारी union ministry for health and family welfare ने अभी एक national suicide prevention strategy launch की है। ये किसने लॉन्च की है? पहला क्वेश्चन कि ministry of health and family welfare ने इसको लॉन्च किया है, क्योंकि बच्चे इसके साथ ऑफ्टन कम का जो कंफ्यूज हो सकते हैं और बाकी सारी ministry of science and tech और uh, बाकी और सारी कई मिनिस्ट्रीज़ के साथ। So ministry of health and family welfare ने इसको लॉन्च किया है। नेशनल सुसाइड प्रिवेंशन स्ट्रैटेजी हमारी कंट्री में पहली बार ऐसी कोई स्ट्रैटेजी आई है जो टाइम बाउंड एक्शन प्लान देती है कि टाइम बाउंड तरीके में हमने सुसाइड्स को कम करना है। क्योंकि आप एक चीज़ देखिए, अगर हम बात करें सुसाइड की, हमारी जो 15 टू 29 ईयर की एज ग्रुप में जिन लोगों की डेथ होती है उसमें से सबसे बड़ा लीडिंग कॉज है सुसाइड। इस एज ग्रुप में सबसे ज़्यादा सुसाइड से बच्चों की डेथ होती है अदरवाइज बाकी सारे केसेस के मुकाबले में। Accidents, unnatural deaths, unnatural deaths, इन सबको हटा के सुसाइड सबसे पहले नंबर पे है। उसके अलावा हमारी कंट्री में हर साल अप्रॉक्सीमेटली वन लाख पीपल जो है वो सुसाइड अटैम्प्ट करते हैं। सो, इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए, मद्देनज़र रखते हुए गवर्नमेंट ने मेंटल हेल्थ को इम्पॉर्टेंट स्टेज, एक स्टेज देते हुए मेंटल हेल्थ की इंपॉर्टेंस के बारे में बात करते हुए एक स्ट्रैटेजी लाई है। इस स्ट्रैटेजी में अब तीन चीज़ें होंगी। पहला कि इफेक्टिव सर्वेलेंस मैकेनिज्म लेके आना है अगले तीन साल के लिए। उसके अलावा हर डिस्ट्रिक्ट में एक district mental health programme, district mental health programme चलाना है और हर डिस्ट्रिक्ट में एक साइकेट्रिक आउट पेशेंट डिपार्टमेंट होगा जो सुसाइड प्रिवेंशन सर्विसेज प्रोवाइड करेगा, सुसाइड हेल्पलाइन प्रोवाइड करेगा। इसके अलावा मेंटल वेलबींग, जो बच्चों का स्कूल का करिकुलम होता है उसमें मेंटल वेलबींग एक अलग से एज डिसिप्लिन और एज एक अलग करिकुलम उसको ऐड किया जाएगा। ये टारगेट है कि आने वाले आठ साल में हम ये करेंगे और तीन साल के बीच बीच में हमने सर्वेलेंस मैकेनिज्म लाना है, पाँच साल के बीच बीच में हमने हर डिस्ट्रिक्ट में एक अलग से डिपार्टमेंट बनाना है मेंटल हेल्थ को देखने के लिए, और आठ साल तक आते आते हमने बच्चों का एजुकेशन के सेक्टर में थोड़ा सा काम करना है और उसमें करिकुलम ऐड करना है, क्योंकि देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट हेल्थ होती है। कई बार पढ़ाई को और इन चीज़ों को इतना प्रायोरिटाइज कर दिया जाता है कि मेंटल हेल्थ जो है वो बहुत पीछे रह जाती है, और मेंटल हेल्थ उतनी ही इंपॉर्टेंट है जितनी आपकी फिजिकल हेल्थ है। So this is also very important. ये जो गाइडलाइंस हैं ये these are responsible for media reporting of suicides and restricting access of means of suicide, कि बच्चों के सुसाइड करने के तरीकों को कम करना है, ठीक है, और रिपोर्टिंग वगैरह प्रॉपर होनी चाहिए। सो ये चीज़ है। उसके अलावा ये आपको बता दिया कि नाइन टू ट्वेंटी नाइन ईयर की कैटेगरी में टॉप किलर है सुसाइड।
हर साल वन लाख लाइव्स हम लूज़ करते हैं इससे। डब्ल्यू एच ओ की भी South East Asia regional strategy है सुसाइड प्रिवेंशन के लिए, हम भी उसी को सूट करने के लिए बना रहे हैं। उसके अलावा ये स्ट्रैटेजी का एम क्या है, ये इंपॉर्टेंट है कि 2030 तक आते आते हमने सुसाइड की मोर मोर्टेलिटी जो है उसको 2030 तक आते आते हमें उसको 10% तक कम करना है। उसके अलावा हमारी गवर्नमेंट का आपको पहले इनिशिएटिव पता होगा कि एक टेली मानस नाम का एक इनिशिएटिव लॉन्च किया गया था। ये जो टेली मानस इनिशिएटिव है, टेली मेंटल हेल्थ सर्विसेज हैं, इसमें फ़ोन कॉल के थ्रू पर्सनस की काउंसलिंग वगैरह की जाती है। सो ये एक इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव था। सो, इसके अलावा पहले क्या होता था कि सुसाइड को क्रिमिनल ऑफेंस माना जाता था कि अगर कोई पर्सन सुसाइड अटेम्प्ट करता है तो वो क्रिमिनल काइंड ऑफ उसको ऑफेंस मानते थे कि ये गलत किया जा रहा है। लेकिन अब जैसे कि जैसे धीरे धीरे एडवांसमेंट्स हुई हैं और समझ आई है कि person has no control on his mind when he is attempting suicide और when he is into mental low position, तो सुसाइड को उसकी वजह से डीक्रिमिनलाइज कर दिया गया था दो हज़ार सतारह में, सत्रह में, और एक मेंटल हेल्थ एक्ट आया था 2017 में, उसके अंडर इसको डीक्रिमिनलाइज किया गया था। ये इसके बारे में। नेक्स्ट है ग्लोबल पार्टनरशिप एक बनाई जा रही है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ऊपर। Global partnership on artificial intelligence जो है इसकी थर्ड एडिशन की अभी एनुअल मीटिंग चल रही थी और इस टाइम पे चेयरमैनशिप जो थी वो फ्रांस के पास थी और जो ये समिट थी ये टोक्यो में हुई थी। इस बार फ्रांस ने ये चेयर को इंडिया को पास ऑन किया है, अब ये चेयर इंडिया के पास है। So global partnership on artificial intelligence जो है ये एक इंटरनेशनल इनिशिएटिव है जिसको बेसिकली सिर्फ इसीलिए लॉन्च किया गया है कि ह्यूमन सेंट्रिक डेवलपमेंट और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हम कैसे ज़्यादा यूज़ करें ताकि हम ह्यूमन सेंट्रिक डेवलपमेंट कर सकें, हम कैसे इसको और ज़्यादा एफिशिएंट बना सकें, जो भी चैलेंजेस आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के सेक्टर में आते हैं उनको कैसे एड्रेस किया जाए। ये जो जी पी ए आई है इसको जी सेवन का बेसिकली ये आइडिया था, 2020 में इसको लॉन्च किया गया था और पहले 15 मेंबर इसके पार्टिसिपेंट्स थे। ये कॉन्ग्लोमरेशन अब धीरे धीरे बड़ी हो रही है और 25 कंट्रीज इसकी मेंबर हैं और इंडिया भी इस इंडिया ने इसको 2020 में ही लेकिन ज्वाइन कर लिया था as a founding member member. So ये पहला इस तरीके का इनिशिएटिव है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को डीपली अंडरस्टैंड करने के लिए, उसके चैलेंजेस की अपॉर्चुनिटीज़ को अंडरस्टैंड करने के लिए इंटरनेशनल लेवल पे किया गया है। अब ओ ई सी डी जो है वही इसके सेक्रेटेरिएट को होस्ट करती है। ये एक मल्टी स्टेक होल्डर इनिशिएटिव है जिसमें सिर्फ गवर्नमेंट्स पार्टिसिपेट नहीं करेंगी, इसमें बहुत सारे एक्सपर्ट्स, साइंस के एक्सपर्ट्स, इंडस्ट्री के एक्सपर्ट्स, सिविल सोसाइटी के पीपल, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन, गवर्नमेंट्स सभी पार्टिसिपेट करेंगे। मल्टी स्टेक होल्डर अप्रोच है बिकॉज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के आप सफियर को लिमिट नहीं कर सकते। प्राइवेट सेक्टर भी उतना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहा है एआई के सेक्टर में जितना कि गवर्नमेंट सेक्टर्स कर रहे हैं, इनफैक्ट ज़्यादा ही कर रहा है प्राइवेट सेक्टर। उसके अलावा <clears throat> उसके अलावा ये जो है इसमें एम क्या है इसका कि हमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की इवोल्यूशन इस हिसाब से करनी है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कर सकें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, और diversity, innovation, economic growth, inclusion, ये सारी चीज़ें भी side by side equally proliferate करें। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है फेक रिव्यूज़ के बारे में। आपने देखा होगा कि जब भी आप लोग शॉपिंग करते हैं या कुछ भी करते हैं अमेज़ॉन पे, फ्लिपकार्ट पे, ऐसी बाकी सारी वेबसाइट्स के ऊपर, सो उसमें क्या होता है कि कस्टमर ने नीचे रिव्यूज़ दिए होते हैं। जिन पर्सन ने पहले ऑलरेडी सामान यूज़ किया है वो रिव्यूज़ लिखते हैं कि ये सामान अच्छा है या बुरा है, उसकी रेटिंग उसी हिसाब से डिसाइड होती है। फिर अकॉर्डिंगली पीपल डिसाइड करते हैं कि क्या उनको वो प्रोडक्ट खरीदना है या नहीं। अब कई बार क्या होता है कि ये जो कंपनीज होती हैं ये फेक रिव्यूज़ पब्लिश करवाती हैं अपने ही लोगों को, मतलब लोगों को पैसा देके उनसे फेक रिव्यूज़ पब्लिश करवाए जाते हैं। अभी इन फेक रिव्यूज़ की वजह से कॉमन पीपल को बहुत सफ़र करना पड़ता है, specially tour and travel sector में, रेस्टोरेंट एंड ईटरी के, रेस्टोरेंट एंड ईटरीज के सेक्टर में और कंज्यूमर ड्यूरेबल गुड्स के मामले में। सो, उससे मतलब बहुत ज़्यादा नुकसान भी कई बार हो जाता है अगर फॉल्स रिव्यूज़ आ जाते हैं। सो, इसका एक नुकसान है। इसीलिए गवर्नमेंट अभी एक फ्रेमवर्क लेके आई है कि ये जो फेक रिव्यूज़ हैं इनको कम ख़त्म करना है ई कॉमर्स वेबसाइट्स के ऊपर, ताकि फेक रिव्यूज़ को ख़त्म किया जाए। तो उसके लिए एक फ्रेमवर्क आया है। अब डिपार्टमेंट ऑफ कंज्यूमर अफेयर जो है उसने एक कमेटी एस्टैब्लिश की थी कि एक फ्रेमवर्क बनाया जाए ये देखने के लिए कि फेक और डिसेप्टिव रिव्यूज़ जो ई कॉमर्स मार्केट में है उसको कैसे हैंडल करें। कमेटी ने बोला कि बेसिकली सबसे पहले तो स्टेक होल्डर कौन है। स्टेक होल्डर्स हैं e commerce companies, industry associations, consumer organisations और लॉ चेयर्स। सो अब इसमें इन्होंने बोला है कि फ्रेमवर्क का नाम होगा Indian standard nineteen thousand two thousand twenty two online. So ये इसका इंडियन स्टैंडर्ड होगा। कस्टमर रिव्यू बेसिकली क्या होता है कि you know कि principles and requirement for collection, moderation and publication is prepared by customer review के केस में ये जो मॉडरेशन ये सारी चीज़ होती है ना, मतलब you know कि कलेक्शन, मॉडरेशन एंड पब्लिकेशन, ये इंडियन स्टैंडर्ड की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, IAS की रिस्पॉन्स, IAS मतलब इंडियन स्टैंडर्ड्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है। और स्टैंडर्ड का बेसिकली मतलब ये होता है कि आपको कंज्यूमर के इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट करना है ई कॉमर्स मार्केट में, ताकि जो फेक और डिसेप्टिव रिव्यूज़ हैं उन मतलब वो नुकसान ना कर सकें। और इन सब चीज़ों को ख़त्म करने के लिए जो ये फ्रेमवर्क है ये 2022 नवंबर 25 से इसको लागू कर दिया जाएगा। अब इसमें प्रोविजंस क्या हैं? प्रोविजंस हैं कि स्टैंडर्ड जो है वो काइंड ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ देती हैं ऑर्गेनाइजेशन को कि वो एक कोड ऑफ प्रैक्टिसेस ऐसा डेवलप करें और नेसेसरी ऐसी सिचुएशन, ऐसी टर्म ऑफ कंडीशन ऐसी स्टिपुलेट करें ताकि कोई फेक रिव्यूज़ ना दे पाए। उसके अलावा एसएमएस, फ़ोन कॉल ऐसी और ईमेल के थ्रू वेरीफाई किए जाएँगे, ठीक है। और अगर किसी को रिव्यू देना है एक लिंक के थ्रू उसको रजिस्टर करना पड़ेगा, ठीक है, कैप्चा यूज़ सिस्टम यूज़ किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें इसमें डाली गई हैं। अब ये भी बात बोली है कि अगर कोई ई कॉमर्स कंपनी देखा जाता है कि वो मतलब गलत रिव्यूज़ पब्लिश हो रहे हैं वहाँ पे या गलत रिव्यूज़ आ रहे हैं तो उसको अनफेयर ट्रेड प्रैक्टिस माना जाएगा और violation of consumer right, consumer rights माना जाएगा। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है अरिपत्ती बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट के बारे में। सबसे पहले देखिए कि बायोलॉजिकल हेरिटेज साइट होती क्या है। बायोलॉजिकल हेरिटेज साइट किसी एक ऐसी साइट को बोलते हैं जिसमें बहुत यूनिक बायोडाइवर्सिटी होती है। देखिए बायोडाइवर्सिटी पहले इसको स्प्लिट करते हैं, बायोडाइवर्सिटी भी है और हेरिटेज भी है। बहुत यूनिक इकोलॉजिकली बहुत यूनिक बायोडाइवर्सिटी होती है, लेकिन वो इकोसिस्टम बहुत फ्रेजाइल होता है, मतलब बहुत सेंसिटिव इकोसिस्टम होता है। टेरेस्ट्रियल भी हो सकता है, कोस्टल भी हो सकता है और किसी भी तरीके का भी हो, टेरेस्ट्रियल भी हो सकता है, कोस्टल भी हो सकता है, उसके अलावा मरीन भी हो सकता है, ठीक है, इनलैंड भी हो सकता है। एक बायोडाइवर्सिटी वाला एस्पेक्ट हो गया। दूसरा हेरिटेज वाला एस्पेक्ट। हेरिटेज वाले एस्पेक्ट में क्या होगा कि वहाँ पे कुछ सिग्निफिकेंस की चीज़ें होंगी, जैसे कि जिनकी हेरिटेज वाइज सिग्निफिकेंस हो, ठीक है, जिसकी हिस्टोरिकल कुछ सिग्निफिकेंस हो, ऐसी चीज़ें भी वहाँ पे पाई जाएँगी। स्टेट बायोडाइवर्सिटी बोर्ड जो है वो चूज़ करता है किसी भी साइट को बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज साइट डिक्लेयर करने के लिए। और in according to biological diversity act of 2002 national biodiversity authority जो है वो गाइडलाइंस इशू करती है किसी भी जगह को जिसको सिलेक्ट किया जाएगा इसकी उसके लिए, ठीक है। उसके अलावा एसएसबी जो है ये स्टेट लेवल मॉनिटरिंग कमेटी भी बनाता है, ठीक है, जो मॉनिटर करती है, इम्प्लीमेंटेशन करती है management of biological heritage sites को। अमीनपुर लेक तेलंगाना में पहली वाटर बॉडी थी जिसको बायोलॉजिकल हेरिटेज साइट डिक्लेयर किया गया था। इन द सेंस कि देखिए अभी एक बार पढ़ लेते हैं, then I talk about that, ठीक है। अब तमिलनाडु गवर्नमेंट जो है उसने अरिपत्ती एक जगह का नाम है, इस ये मादुरई डिस्ट्रिक्ट में है, इसको बायोलॉजिकल हेरिटेज डिक्लेयर किया है। Aripatti first biodiversity heritage site है तमिलनाडु में। अरिपत्ती को biodiversity heritage site section 37 of biological diversity act के अंडर रिकॉग्नाइज किया गया था। ये साइट जो है ये Melur block of Madurai district में है और इसका टोटल एरिया 193.21 हेक्टेयर्स का है। अरिपत्ती विलेज जो है वो इकोलॉजिकल और हिस्टोरिकल उसकी सिग्निफिकेंस काफ़ी ज़्यादा है, जिसकी वजह से उसकी रिच बायोडाइवर्सिटी होने के लिए ये बोला जाता है कि ये बायोडाइवर्सिटी के मामले में एक हेरिटेज साइट है कि एक मतलब पुरानी टाइम से बहुत एक अच्छी एंडेमिक बायोडाइवर्सिटी यहाँ पे सस्टेन की जा रही है। अब इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस में क्या है इसका कि इसको बायोडाइवर्सिटी हेरिटेज बोल रहे हैं कि हमारी <clears throat> पुरानी एक ऐसी ऐतिहासिक साइट है बायोडाइवर्सिटी के मामले में ये, ठीक है। सो इकोलॉजिकल सिग्निफिकेंस में क्या है कि इस विलेज में वाइल्ड लाइफ जैसे कि इंडिया बहुत सारी मिलती है, जैसे कि इंडियन पैंगोलिन मिलता है, ठीक है, उसके अलावा सिलेंडर लोरिस मिलता है, पाइथन्स मिलते हैं, ठीक है, और उसमें ढाई सौ स्पीसीज ऑफ बर्ड्स देखने को मिलती हैं, तीन इंपॉर्टेंट रैप्टर की स्पीसीज मिलती हैं, लैगर फैल्कन है, शाहीन फैल्कन है, बोनेली ईगल है, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलती हैं। इसके अलावा इसमें जो है मतलब यू नो कि, अ, सेवेंटी टू लेक्स के काइंड ऑफ वाटरशेड भी यहाँ पे आसपास एरिया में प्रेजेंट है, तीन चेक डैम्स जो हैं छोटे छोटे प्रेजेंट हैं, अनाईकोंडन लेक जो है फर्स्ट टाइम ये पांड्यास के रूल के टाइम पे इसको बनाया गया था सिक्सटीन्थ सेंचुरी में। सो ये इसकी सिग्निफिकेंस के बारे में है। नेक्स्ट है champions of earth award. Champions of earth award दिए गए हैं अभी lately, of lately. Champions of earth award इस बार हमारी कंट्री में से डॉक्टर एक बर्मन है, इंडियन बायोलॉजिस्ट हैं डॉक्टर बर्मन, वाइल्ड लाइफ बायोलॉजिस्ट हैं, इनको चैंपियंस ऑफ अर्थ अवार्ड मिला गया, मिला है। और यूएनईपी, सबसे पहली बात देखिए कि इसको यूएनईपी देता है। यूएनईपी 2022 के चैंपियन ऑफ अर्थ अवार्ड इन्होंने डिक्लेयर किए हैं और इंडिया से डॉक्टर बर्मन को दिया गया है। डॉक्टर पूर्णिमा देवी बर्मन को बेसिकली दिया किस लिए गया है, उनको एंटरप्रेन्योरियल, एंटरप्रेन्योरियल विजन कैटेगरी में दिया गया है। डॉक्टर बर्मन एक वाइल्ड लाइफ बायोलॉजिस्ट हैं और एक हरगिल्ला आर्मी को लीड करती हैं। बेसिकली हरगिल्ला आर्मी क्या है, ये एक सारी फीमेल्स का एक grass root level conservation movement है जो कि उस एरिया में स्टॉर्क की पॉपुलेशन को एक्सटेंशन होने से बचाने के लिए एफर्ट्स करते हैं। उनको इसीलिए ग्रीन ऑस्कर अवार्ड दिया गया है उनके एफर्ट्स के लिए कि वो जो एडजू, अ, एडजुटेंट, एडजुटेंट स्टॉक्स को बचाने के लिए वो जो इतना एफर्ट कर रही हैं। चैंपियंस ऑफ अर्थ अवार्ड जो है वो बेसिकली दिए किन लोगों को जाते हैं जो एनवायरनमेंट के मामले में हमारे नेचर को प्रोटेक्ट करने के लिए, नेचुरल वर्ल्ड को प्रोटेक्ट करने के लिए, डिग्रेडेशन को कम करने के लिए एफर्ट करते हैं। अब यूएन, इट इज़ यूएन, ये यूएन का हाईएस्ट एनवायरमेंटल ऑनर है, इसको यूएनईपी ने स्टार्ट किया था 2005 में। अब चैंपियंस ऑफ अर्थ अवार्ड जो है आउटस्टैंडिंग एफर्ट्स को रिकॉग्नाइज करते हैं गवर्नमेंट से, सिविल सोसाइटी के लोगों से, प्राइवेट सेक्टर से, जो कि एनवायरनमेंट को ट्रांसफॉर्म करने वाला कोई इनिशिएटिव लेते हैं। चैंपियंस ऑफ अर्थ अवार्ड चार कैटेगरीज में दिए जाते हैं: inspiration and action, entrepreneurial vision, science and innovation and policy leadership के केस में। इसके अलावा यूएनईपी जो है वो लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी देती है और recognising decades of consistent action on the behalf of planet की किसी ऐसे पर्सन ने जिसने डेकेड से बहुत डेकेड्स से बहुत ज़्यादा अच्छा काम किया है प्लैनेट और उसके इनहेबिटेंट्स को सेव करने के लिए, उनको उसको दिया जाता है। नेक्स्ट न्यूज़ आइटम है प्रोजेक्ट उन्नति के बारे में। अभी देखिए कि union ministry of rural development ने अभी, अ, स्टेट की परफॉर्मेंसेस को उन्नति प्रोजेक्ट के अंडर उसको लेबर बजट के साथ कि नेक्स्ट टाइम जो लेबर बजट बनेगा उसमें किस स्टेट को कितना एलोकेशन दिया जाएगा वो डिपेंड करेगा कि उस स्टेट ने उन्नति प्रोजेक्ट के अंडर कैसा काम किया है। ठीक है कि लेबर बजट इस हिसाब से एलोकेट किया जाएगा कि उस हर स्टेट ने उन्नति स्कीम में क्या काम किया है। अब उन्नति स्कीम सबसे पहले है क्या? उन्नति स्कीम के अंडर क्या है कि उन्नति स्कीम में क्या होगा कि गवर्नमेंट ने ये स्कीम लाई थी और बोला था कि जिन लोगों ने hundred days of MNREGA work, temporary work कर लिया है कंप्लीट, उनको स्किल डेवलपमेंट की जाएगी ताकि वो फॉर्मल वर्क को एक्सेस कर सकें। अभी गवर्नमेंट का टारगेट था कि दो लाख लोगों को ऐसी ट्रेनिंग प्रोवाइड करनी है, फुल एम्प्लॉयमेंट ताकि वो गेन कर सके और हर फैमिली में से एक एडल्ट मेंबर को ये प्रोवाइड करनी है। ठीक है, ये उसको you know कि ट्रेन करना है। सो गवर्नमेंट का टारगेट दो लाख का था, लेकिन पच्चीस हज़ार छप्पन लोगों को ही ट्रेन किया जा गया। इसी की वजह से अब इसको दो साल और के लिए बढ़ा दिया गया है और ये अच्छे से फुलफिल नहीं हो पाई है, तो जिसकी वजह से मतलब अभी प्रोजेक्ट उन्नति की परफॉर्मेंस को लिंक कर दिया गया है लेबर का बजट जो एलोकेट किया जाएगा स्टेट, हर स्टेट को। सो, उसके अलावा ये लाई इसलिए गई थी ताकि मनरेगा स्कीम के ऊपर के ऊपर डिपेंडेंस कम हो, कि लोगों की स्किल डेवलपमेंट की जाए ताकि वो किसी और सेक्टर में भी काम करें, फॉर्मल एम्प्लॉयमेंट लें इंस्टेड ऑफ जस्ट मनरेगा के ऊपर डिपेंडेंट ओके। अब ये उन्नति स्कीम के अंडर सिलेक्टेड जो कैंडिडेट होंगे स्किल डेवलपमेंट के लिए, उनको तीन एस्टैब्लिश ट्रेनिंग सेंटर्स में एजुकेशन प्रोवाइड की जाएगी। दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल विकास योजना, रूरल सेल्फ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट और कृषि विज्ञान केंद्र। अगर किसी पर्सन को वेज एम्प्लॉयमेंट मतलब फॉर्मल नौकरी करनी है कहीं पे और उसकी जो ट्रेनिंग करनी है वो ट्रेनिंग दीनदयाल उपाध्याय में करवाई जाएगी। और अगर किसी पर्सन को स्किलिंग और सेल्फ एम्प्लॉयमेंट करनी है तो वो उसकी रूरल सेल्फ ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट और कृषि विज्ञान केंद्र में होगी। और इसका जो इस टाइम पे जब वो ट्रेनिंग होगी तो पर्सन को स्टाइपेंड दिया जाएगा जिसको सेंट्रल गवर्नमेंट बोर करेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट वो पैसा देगी। और मॉनिटरिंग इसकी कौन करेगा? मनरेगा स्कीम करेगी along with rural skill division जो है इसकी, इस प्रोजेक्ट को मॉनिटर करेगा। नेक्स्ट है कर्मयोगी भारत टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म। सबसे पहले मिशन कर्मयोगी क्या था? सिविल सर्विसेज के लोगों की कैपेसिटी बिल्डिंग करने के लिए ये लाया गया था मिशन। प्राइम मिनिस्टर ने अभी कर्मयोगी भारत नाम का एक टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म लाया है। इस ये प्लेटफॉर्म में अब क्या होगा कि जितने भी डिजिटल एसेट्स हैं कर्मयोगी मिशन को प्रमोट करने के लिए वो सारे कर्मयोगी प्लेटफॉर्म पे डाले जाएंगे और ये रिस्पॉन्सिबल होगा ऑन करने के लिए, manage, maintenance and improving the digital assets government के बिहाफ पे। सो, उसके अलावा कर्मयोगी प्रारंभ मॉड्यूल है, ये मतलब you know कि ये मिशन कर्मयोगी के अंडर फॉल करता है। कर्मयोगी मॉड्यूल जो ओरिएंट ऑनलाइन ओरिएंटेशन कोर्स है, काइंड ऑफ जो सिविल सर्वेंट्स हैं उनकी कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए टाइम टू टाइम उनमें वर्क प्लेस एथिक्स, इंटीग्रिटी उनमें इनग्रेन करने के लिए और ऐसी सारी चीज़ें डालने के लिए टाइम टू टाइम उनकी ट्रेनिंग की जाएगी ऑनलाइन करिकुलम के थ्रू, ऑनलाइन गाइडेंस सिस्टम के थ्रू, ताकि उनकी स्किल डेवलपमेंट की जा सके, नॉलेज को डीपन किया जा सके और कॉम्पिटेंसीज को बढ़ाया जा सके। नेक्स्ट है फेमाइन के बारे में। सोमालिया में एक बहुत एक बुरे लेवल का फेमाइन आया हुआ है, भुखमरी हुई है, अकाल फैला हुआ है। डायरेक्टली इसका हिंदी में अगर मतलब देखें, फेमाइन किसको बोलते हैं कि जब किसी कंट्री में इतनी ज़्यादा हंगर हो जाती है, इतनी ज़्यादा भुखमरी फैल जाती है और वहाँ पे लोग भुखमरी की वजह से मरने लग जाते हैं, उनकी डेथ होने लग जाती है क्योंकि लोगों के पास न्यूट्रिशियस फूड नहीं है खाने को।
जिस कंट्री में आया है अकाल यानी कि फेमाइन आया है, वो country along with United Nation के साथ मिलके डिक्लेयर करती है कि वहाँ पे फेमाइन आया है। तीन कंडीशंस मीट करनी ज़रूरी है, या तो मिनिमम ट्वेंटी परसेंट लोग जो हैं वो एक्सट्रीम फूड शॉर्ट को शॉर्टेज को फेस कर रहे हैं, तीस पर या फिर तीस परसेंट चिल्ड्रन जो हैं उनमें मेल न्यूट्रिशन हो गया है, और two out of ten thousand people जो है उनकी डेथ हो रही है इसी फूड शॉर्टेज की वजह से। सो ये इसकी कंडीशंस है। नेक्स्ट न्यूज़ है डायरेक्टर जनरल ऑफ ऑडिट के बारे में। तमिलनाडु पहली स्टेट बनी है जिन्होंने अपना personal director general of audit लाया है। Directorate director general of audit जो है वो रिस्पॉन्सिबल होता है कि उसने मतलब जो ऑडिट इंटरनल ऑडिट का मैकेनिज्म है उसको स्ट्रेंथन करना है और स्ट्रीमलाइन करना है। अब इसकी अपॉइंटमेंट तीन जगह से की जा सकती है पर्सन की, Indian audit and account service से, इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज जो तमिलनाडु का के लोग हैं, उसके अलावा लेटरल एंट्री से, इन द सेंस कि बाहर से प्राइवेट सेक्टर में से भी किसी लोगों को लाया जा सकता है इस सेक्टर के लिए। और प्रेजेंटली डीजीए जो है वो इंडियन ऑडिट अकाउंट सर्विस के इन्होंने अपॉइंट किए हैं डेपुटेशन के ऊपर। इसके अलावा डीजीए जो है वो जनरल सुपरविजन करेगा, कंट्रोल करेगा ऑडिट डायरेक्टोरेट्स के ऊपर, और ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है उसके बारे में, सो आप ये देख लीजिएगा। नेक्स्ट न्यूज़ न्यूज़ आइटम है अग्नि थ्री मिसाइल्स के बारे में। इंडिया ने अभी सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया है इंटरमीडिएट रेंज की बैलिस्टिक अग्नि थ्री मिसाइल को, और इसको एपीजे अब्दुल कलाम आइलैंड ओडिशा से इसको लॉन्च किया गया। ट्रेनिंग लॉन्च है ये, ठीक है, और इसको यूजुअली स्ट्रैटेजिक फोर्सेस का फोर्स कमांड जो है वही इसको लॉन्च करती हैं। स्ट्रैटेजिक फोर्स कमांड जो होती है वो इंडिया में न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी का हिस्सा है, ठीक है, जो सारी की सारी which is responsible for all command control and operational decisions, जो सारे कमांड कंट्रोल और ऑपरेशनल डिसीजंस के लिए न्यूक्लियर वेपन के विद रिस्पेक्ट टू जितने भी डिसीजन होते हैं उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। अग्नि थ्री को डीआरडीओ ने डेवलप किया था। अग्नि थ्री न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है, इसीलिए स्ट्रैटेजिक फोर्सेज ने किया है ये इनिशिएट, मतलब ये टेस्ट किया है, और ये जो स्ट्रैटेजिक फोर्सेज हैं न्यूक्लियर कमांड अथॉरिटी के अंडर आती हैं। ये two stage rocket, two stage, two stage solid propellant missile है, सरफेस टू सरफेस मिसाइल है। पैंतीस हज़ार, पैंतीस सौ किलोमीटर की इसकी रेंज है और डेढ़ टन का पेलोड ये उठा के ले जा सकती है। अग्नि थ्री मिसाइल जो है सक्सेसफुली टेस्ट फायर की गई थी, ठीक है, अपनी सेकेंड फ्लाइट में, ठीक है, और अब थर्ड कंसेक्यूटिव, मतलब इसका पहले भी टेस्ट हुआ था दो हज़ार सात आठ में, ठीक है। सो ये इसके बारे में है, अग्नि के बारे में। This is it for today. I think, I hope you people like it. Please share it with your friends and we'll meet with the next week's next bi-weekly current affair on Monday. And till then, take care and thank you, and share it with your friends.